ज़िंदगी में एक्सपेरिमेंट बहुत हो रहे हैं, खाने पीने की चीज़ों में एक्सपेरिमेंट होते हैं, लेकिन कुछ शुद्ध और सात्विक तरीका है जो हमको फॉलो करना चाहिए। हमें भोजन करते समय इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इससे हमको सात्विकता तो प्राप्त होती ही है, हमको पैसा ही पैसा मिलने लगता है, क्योंकि धन का और भोजन का बहुत गहरा नाता है। माँ अन्नपूर्णा आप पर प्रसन्न होती है, आप की रसोई आप ठीक ठाक रखते हैं, मतलब अच्छी तरीके से रखते हैं, भोजन सही समय पर सलीके से सर्व करते हैं, तो आपको ज़िंदगी के अपार सुख मिलने लगते हैं। तो आज हम आपको बताने वाले हैं, भोजन करते समय इन बातों का अवश्य ही ध्यान रखें। अगर भोजन संबंधी गलती आप करते हैं तो आपकी ज़िंदगी में गरीबी आ सकती है। गरीबी से दूर रहने के लिए इन बातों को फॉलो करना ज़रूरी है, जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो आपके बहुत काम का है। आपको भोजन करते समय अपना मुख उत्तर दिशा की तरफ रखना चाहिए और उत्तराभिमुख होकर ही भोजन करना चाहिए। ऐसा करने से आपको बहुत फ़ायदा होता है। भोजन करते समय बहुत तेज़ तेज़ आवाज़ नहीं करनी चाहिए। भोजन हमेशा साफ़ सफाई वाली जगह पर बैठकर करना चाहिए। भोजन कभी भी फर्श पर बैठकर ना करें, कोई आसन आप बिछाकर ही भोजन करें। कई मनुष्य उकड़ू बैठकर भोजन करते हैं, जो पूर्णतः गलत है। ऐसा करने से गरीबी आती है। पाँवों को फैलाकर भोजन करना अभद्र श्रेणी में आता है, लेकिन इसका नाता आपके भाग्य से है। आपका सौभाग्य दुर्भाग्य में बदल सकता है ऐसा कर कर, तो ऐसा ना करें। कभी भी जूते पहनकर भोजन नहीं करना चाहिए। अति आवश्यकता में कर सकते हैं, लेकिन इसका हम निषेध करते हैं और जूते पहनकर कभी भी भोजन आपको नहीं करना चाहिए। कई परिवार ऐसे होते हैं जिनमें बच्चों को झूला झूलते हुए भोजन कराते हैं, जिससे उनका मन लगा रहे और उनको एहसास नहीं हो, लेकिन ये बहुत गलत प्रक्रिया है। कभी भी झूला झूलते हुए भोजन बच्चों को या किसी को भी नहीं करना चाहिए, ये बहुत ही अशुभ होता है। इसी तरह से शास्त्रों में गीले वस्त्र पहनकर भोजन करना बहुत ही मनुष्यत को निमंत्रण देना है और हानिकारक भी बहुत होता है। तो गीले वस्त्र पहनकर आपको ये क्रिया कभी नहीं करनी चाहिए। और तो और हथेली को टिका कर भी भोजन नहीं करना चाहिए। कुल मिलाकर भोजन संबंधी जो हमने बातें बताई हैं उनको फॉलो करेंगे तो आपका सौभाग्य जागृत होता है और ऐसा करने से आप हर कष्ट से बचे रहते हैं। आपको खुशियाँ मिलती है, आपको पैसा मिलता है और आपको सुख सौभाग्य जागृत होता है। तो सुख सौभाग्य को जागृत करने के लिए इन नियमों को अवश्य फॉलो करिए जो हमने आपको बताए हैं। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे वीडियो अगर आपको पसंद आते हैं तो हमारे चैनल डॉक्टर उमाश्री को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.